हेलो traders, तो हेलो स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में। मैं हूं हर्ष और आज की इस वीडियो में एक ऐसी strategy बताऊंगा सर आपको जो बहुत ही ज़्यादा इजी है। इससे ज़्यादा इजी strategy आपको कहीं भी नहीं मिलने वाली है, ठीक है। और इस strategy में आपको कोई भी इंडिकेटर नहीं लगाना है, ठीक है, और ना ही आपको कोई इसमें प्राइस एक्शन या पैटर्न वगैरह इसमें फाइंड आउट करने हैं या फिर ऑप्शन चेन दिखाते हैं। कई लोग आपको कई तरह की चीज़ें बताते हैं कि ये कंडीशंस आपको देखें तब ट्रेड करना है। तो इसमें मैं कोई भी ऐसे ज़्यादा रूल्स नहीं डालने वाला हूँ। छोटी सी और बहुत ही ज़्यादा सिंपल strategy है। मार्केट नौ बजकर पंद्रह मिनट पे ओपन होगा, ठीक है, और हमारी strategy दस बजे तक कंप्लीट हो जाएगी, यानी कि दस बजे तक हम प्रॉफिट लेकर बाहर निकल चुके होंगे। तो कहने का मतलब ये है कि ये बहुत ज़्यादा सिंपल strategy है, बस वीडियो को लास्ट तक आपको देखना होगा और समझना होगा, ठीक है। तो strategy बताने से पहले थोड़ी सी कंडीशन समझ लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले बात है कि इस strategy में आपको बताऊंगा कि तीन ट्रेड आपको लेने पड़ेंगे, ठीक है। इस strategy के हिसाब से आपको तीन ट्रेड्स लेने पड़ेंगे, बहुत ही शॉर्ट ट्रेड रहेंगे और बहुत ही छोटे टाइम में आपको एक बढ़िया प्रॉफिट निकालना है, ठीक है, यानी कि बेस्ट स्कैल्पिंग आपको करनी है। लेकिन तीन ट्रेड करने का भी एक लॉजिक है। सबसे पहली ट्रेड आपको करनी है, ठीक है, अगर उसमें प्रॉफिट होता है, ठीक है, सबसे पहली ट्रेड में अगर आपको प्रॉफिट होता है ना, तो आपको दूसरी और तीसरी ट्रेड नहीं करनी है सर, ठीक है। पहली ट्रेड में अगर प्रॉफिट होता है तो दूसरी और तीसरी ट्रेड नहीं करनी है। और अगर पहली ट्रेड में प्रॉफिट नहीं होता है, ठीक है, पहली ट्रेड में अगर प्रॉफिट नहीं होता है तो दूसरी ट्रेड करनी है आपको। दूसरी ट्रेड आपको तभी करनी है जब पहली ट्रेड में प्रॉफिट नहीं होगा, और दूसरी ट्रेड में भी अगर प्रॉफिट नहीं होता है तब जाके आपको तीसरी ट्रेड करनी है जिसमें आपको एग्जैक्टली प्रॉफिट होगा, ठीक है। या तो आपको पहली ट्रेड में प्रॉफिट हो जाएगा या फिर दूसरी में हो जाएगा या फिर तीसरी में तो होना ही है, ये कंपलसरी है, ठीक है। तो लेकिन लेकिन एक चीज़ मैं बार बार कहना चाहूँगा आपसे कि अगर पहली ट्रेड में प्रॉफिट हो जाता है, ठीक है, अगर पहली ट्रेड आपने ली उसमें प्रॉफिट हो जाता है तो दूसरी और तीसरी ट्रेड मत करिए, ठीक है। तो वीडियो ज़्यादा लंबा मैं नहीं करना चाहता हूँ, इसलिए डायरेक्ट वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे वन मिनट का टाइम फ्रेम मैंने लगा रखा है, ठीक है। टाइम फ्रेम बहुत जरूरी है, ठीक है। वन मिनट का टाइम फ्रेम मैंने लगा रखा है ताकि स्टॉप लॉस भी हमारा छोटा रहे और टारगेट भी हमें छोटा मिले, ठीक है। छोटे टारगेट के लिए हम ये strategy यूज कर रहे हैं। तो सबसे पहली जो ट्रेड लेनी है आपको वो लेनी है नौ बजकर सत्रह मिनट की कैंडल के ब्रेकआउट पर। दूसरी ट्रेड आपको लेनी है नौ बजकर तेईस मिनट की कैंडल के ब्रेकआउट पर। तीसरी ट्रेड आपको लेनी है नौ बजकर उनतीस मिनट की कैंडल के ब्रेकआउट पे, ठीक है। पहली ट्रेड में प्रॉफिट होता है, दूसरी तीसरी ट्रेड नहीं करनी है, ठीक है। पहली ट्रेड में अगर प्रॉफिट नहीं होता है, दूसरी ट्रेड में प्रॉफिट होता है तो तीसरी ट्रेड आपको नहीं करनी है। अगर दूसरी ट्रेड में भी प्रॉफिट नहीं होता है तब जाके आपको तीसरी ट्रेड करनी है। तीन ट्रेड में आपको प्रॉफिट जरूर मिलेगा और आपका जो प्रीवियस में, ठीक है, प्रीवियस में जो आपके स्टॉप लॉस हिट हुए हैं उनका भी आपको प्रॉफिट मिल जाएगा, ठीक है, यानी कि वो भी आपका रिकवर हो जाएगा। ओके, चलिए सर, तो यहाँ पर नौ बज के सत्रह मिनट की कैंडल हमारी है ग्रीन वाली और इसका ब्रेकआउट हुआ ऊपर की साइड में। अगर हम कॉल बाई करते हैं, ठीक है, मान के चलते हैं यहाँ पे ब्रेकआउट होते ही हम कॉल बाई करते हैं तो स्टॉप लॉस भी हमारा उसी ग्रीन कैंडल के नीचे है, तो स्टॉप लॉस तो गया ही नहीं है सर, ठीक है, धीरे धीरे ऊपर की ओर गया है, ठीक है। मान के चलते हैं आप लोग डर डर की वजह से यहाँ पे कॉल बाई किया, रेड कैंडल आ गई, तो आप यहाँ पे निकल भी जाते हैं ना, तो हमारी दूसरी ट्रेड कब आएगी, पहला स्टॉप लॉस होने के बाद नौ बजकर तेईस मिनट की कैंडल, ठीक है, ये है हमारी नौ बजकर तेईस मिनट की कैंडल छोटी वाली।
इसका ब्रेकआउट ऊपर जैसे हुआ है, अगर हम कॉल बाई करते हैं तो यहाँ तक हमने प्रॉफिट ले लिया सर, ठीक है, यहाँ तक हमने प्रॉफिट ले लिया। जो भी हमारा स्टॉप लॉस गया है कम से कम वो तो हमारे यहाँ पे निकल चुका है। ओके, जो हमने एसएल दिया अपना वो हमारे यहाँ पे निकल चुका है। बात करें नौ बजकर उनतीस मिनट की कैंडल की, तो ये है हमारी नौ बजकर उनतीस मिनट की कैंडल जो रेड कलर की है। इसका ब्रेकआउट नीचे हुआ है, जैसे ब्रेकआउट हुआ है बूम करके हमें एक बढ़िया प्रॉफिट मिला है, यानी कि हमारा ईजिली एक बढ़िया प्रॉफिट हो चुका है तीन ट्रेड लेने के बाद, ठीक है। तीन ट्रेड हमने क्यों लिए हैं, क्योंकि पहली में हमने हो सकता है कि एसएल दे दिया होगा, दूसरी में जो है हमने यहाँ पर अपना लॉस रिकवर किया है सर, ठीक है। अगर आपको प्रॉफिट हो जाता है तो आपको तीसरी ट्रेड करने की भी जरूरत नहीं है। अगर आपको प्रॉफिट नहीं होता है तो आप यहाँ पे रिस्क ले सकते हैं तीसरी ट्रेड का, जो आपको एक बढ़िया प्रॉफिट दे सकती है, ठीक है। मे भी चांसेज हैं, जो कि ये strategy हंड्रेड परसेंट वर्क नहीं करती है। कोई भी strategy ऐसी नहीं है सर जो आपको हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट दिलाए। इस strategy की एक्यूरेसी मैं आपको बैक टेस्ट में दिखाऊंगा, जो एक बेहतरीन strategy है और आपको लगभग दस में से आठ ट्रेड आपको सक्सेसफुल निकलते हुए दिखेंगे। लेकिन फिर भी मैं कहता हूँ बैक टेस्ट जरूर करें, ठीक है। लेकिन एक चीज़ मैं सबसे कहना चाहूँगा सर, जो भी बिगनर्स हैं, जो भी नए लोग आए हैं, ट्रेड करने आए हैं, सीखने आए हैं मार्केट में, मार्केट से पैसा कमाने की कोशिश करेंगे, ऑप्शन ट्रेडिंग करें या स्टॉक्स में ट्रेडिंग करें, लेकिन आपको एक डीमेट अकाउंट की जरूरत जरूर पड़ेगी सर। बिना डीमेट अकाउंट के आप ऑप्शन ट्रेडिंग या स्टॉक्स में या कुछ भी बाइंग सेलिंग इन्वेस्टमेंट कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो तो डीमेट अकाउंट के लिए आपको एक ज़रूरत है एक बेस्ट ब्रोकर की। साथ ही जिनके पास पैसा कम है और कम पैसे से ट्रेड करना चाहते हैं, यानी कि सौ, दो सौ, हज़ार, पाँच सौ या पंद्रह सौ, दो हज़ार रुपये से ट्रेड करना चाहते हैं, तो भाई मैं आपके लिए एक बेस्ट ब्रोकर प्रोवाइड करना चाहता हूं जिसका नाम है Rupeezy. Rupeezy एक अकेला ऐसा ब्रोकर है सर जो आपको पाँच गुना मार्जिन देता है। पाँच गुना मार्जिन का मतलब यह है कि आप लोग किसी भी ब्रोकर में पाँच सौ रुपये से ट्रेड करेंगे ना, तो पाँच सौ रुपये से मान के चलते हैं आपने एक लॉट बाई किया और एक लॉट बाई करके आपने दस पॉइंट कमाए, ठीक है, निफ्टी में, तो आपका जो प्रॉफिट होगा वो ढाई सौ रुपये का होगा, ठीक है। लेकिन अगर आप Rupeezy यूज करते हैं जो पाँच गुना मार्जिन देता है, तो इसी पाँच सौ रुपये से आप एक की बजाय पाँच लॉट बाई कर पाएंगे उसी प्रीमियम के, और ढाई सौ की बजाय आपका जो प्रॉफिट होगा वो सात सौ पचास का होगा, यानी कि आपका प्रॉफिट भी पांच गुना ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। और अगर आप सिर्फ एक लॉट से ही ट्रेड करना चाहते हैं, ठीक है, मान के चलते हैं आप Rupeezy भी यूज करना चाहते हैं और एक लॉट से ही ट्रेड करना चाहते हैं, तो आपका जो एक लॉट है ना वो पांच गुना कम पैसे में मिलेगा, यानी कि सिर्फ सौ रुपये में, ठीक है, सिर्फ सौ रुपये में आप एक लॉट बाई कर पाएंगे, तब आपका जो प्रॉफिट होगा वो ढाई सौ रुपये का होगा, यानी कि आपका पांच गुना प्रॉफिट होना ही है, ये कंपलसरी है। तो यहाँ पर आपका प्रीमियम भी बचता है और आपका प्रॉफिट भी बढ़ता है। तो जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं Rupeezy में अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, लिंक में डिस्क्रिप्शन डाल रखी है सर एंड कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप अकाउंट ओपन करा लीजिए। अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल फ्री है। तो अभी चलते हैं बैक टेस्ट की ओर, और हमें बैक टेस्ट से पता चलता है सर कि ये strategy कितना अच्छा वर्क करती है, कितनी कारगर है और क्या ये रियल में प्रॉफिट देती है, ठीक है। तो रियल प्रॉफिट जानने के लिए आपको बैक टेस्ट करना पड़ेगा। बैक टेस्ट हम यहाँ पे चलते हैं। तो strategy की एक्यूरेसी को जानने के लिए बैक टेस्ट बहुत ज़्यादा जरूरी है। मैं आपसे भी बोलता हूँ सर बैक टेस्ट जरूर करें, ठीक है। नौ बजकर सत्रह मिनट की कैंडल है जो हमारी ग्रीन कलर की कैंडल है सर, ओके।
जैसे ही इसका ब्रेकआउट ऊपर की साइड में हुआ है, हम कॉल बाई करेंगे तुरंत, ठीक है। एग्जैक्टली तुरंत यहाँ पे कॉल बाई करते ही हमें देख सकते हैं एक बढ़िया प्रॉफिट यहाँ पे मिल चुका है। दूसरे ट्रेड को करने की हमें कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। दूसरे ट्रेड को करने की हमें कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे रियल प्रॉफिट हमारा बन चुका है जो स्कैल्पिंग से बनना चाहिए, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, हमें एक छोटा प्रॉफिट मिल चुका है जो छोटा प्रॉफिट मिलना चाहिए, जिसकी वजह से हमने स्कैल्पिंग की है। तो यहाँ पर पहली ट्रेड में ही प्रॉफिट हो चुका है, तो हम यहाँ पे दूसरी ट्रेड नहीं करेंगे, चाहे प्रॉफिट मिले या ना मिले, ठीक है। रूल्स आर रूल्स, ठीक है। यहाँ पर आगे चलते हैं और, और भी यहाँ पे आपको बैक टेस्ट दिखाऊंगा, ठीक है। कई दिनों की बैक टेस्ट आपको दिखानी है, आपको दिखाना है कि स्टॉप लॉस कैसे हिट होना है और स्टॉप लॉस लगाना कहाँ पर है एग्जैक्टली। तो वीडियो को लास्ट तक देखने की कोशिश करें। तो यहाँ पर नौ बजकर सत्रह मिनट की कैंडल पे हम चलते हैं। ये रेड वाली कैंडल है हमारी नौ बजकर सत्रह मिनट की, ठीक है। ये इसके हाई हो, ठीक है, हाई लो यहाँ पर ये है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो देख सकते हैं यहाँ पे नीचे की साइड में ब्रेकआउट हुआ है, ओके, नीचे की साइड में ब्रेकआउट हुआ। अगर आप यहाँ पे पुट को बाई करते हैं तो यहाँ पर आपका एक एसएल गया, ठीक है। पहली ट्रेड हमारी स्टॉप लॉस में गई, उसके बाद ट्रेड आती है नौ बजकर तेईस मिनट की, जो कैंडल है हमारी यहाँ पर, ठीक है, ये है हमारी नौ बजकर तेईस मिनट की कैंडल। इसका भी ब्रेकआउट नीचे हुआ है, तो यहाँ भी हमारा इस कैंडल के हाई के ऊपर स्टॉप लॉस हमारा गया सर, ओके। अब यहाँ पे नंबर आता है तीसरी ट्रेड का, ठीक है। यहाँ पर आप दो चीज समझ लीजिए, नौ सत्रह का लो यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, तो यहाँ पर ब्रेकआउट होते क्लोजिंग का मैं बात नहीं कर रहा हूँ, ब्रेकआउट हुआ, मैंने यहाँ पे पीई बाई किया, मेरा एक एसएल गया ऊपर की ओर मार्केट गया, यहाँ पे साइडवेज हुआ, ठीक है, जो कि एसएल तो यहाँ तक जाना चाहिए कैंडल के हाई का, लेकिन फिर भी मैं मानता हूँ यहाँ पे एक एसएल गया, नौ तेईस की ब्रेकआउट यहाँ पे नीचे हुई, फिर भी यहाँ पे एक एसएल गया, ओके। हमारे पास लास्ट कैंडल बची है नौ बजकर उनतीस मिनट की कैंडल, ठीक है, नौ बजकर उनतीस मिनट की कैंडल को हम फाइंड आउट करते हैं। ये है हमारी ग्रीन वाली कैंडल नौ बजकर उनतीस मिनट की, ठीक है। जैसे ही नीचे की साइड में ब्रेकआउट हुआ है, मार्केट वहीं से क्रैश हो गया। ये देखिए सर कितना बड़ा प्रॉफिट है, नौ बजकर उनतीस मिनट की कैंडल का जैसे ही ब्रेकआउट नीचे की साइड में हुआ है, तुरंत मार्केट नीचे क्रैश हुआ है और एक बढ़िया डिसेंट प्रॉफिट यहाँ पे बना है, जो आपके प्रीवियस के दोनों स्टॉप लॉस को निकालने के बाद भी एक बड़े प्रॉफिट में कन्वर्ट हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं फिर से कहना चाहूँगा, स्कैल्पिंग करने की कोशिश करें, दो कैंडल में एक बढ़िया प्रॉफिट मिल गया, लेकर निकलो। होल्ड करने पर आपको फिर से लॉस मिल जाएगा, ठीक है। जो भी होल्ड करेगा ना, फिर से यहाँ पे आपको लॉस का सामना करना पड़ सकता है, फिर उसके बाद मार्केट गिरे या बढ़े वो अलग बात है, लेकिन स्कैल्पिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है मार्केट में प्रॉफिट देखते ही, ठीक है। रियल प्रॉफिट मिलेगा आपको, सिर्फ दो या तीन कैंडल में ही ज़्यादातर प्रॉफिट बनते हैं, तो एक दो कैंडल के ज़्यादा, तो एक दो कैंडल का ही वेट करें, ज़्यादा लंबा वेट ना करें। स्कैल्पिंग हम इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि हमारे पास में Rupeezy ब्रोकर है जो पाँच गुना मार्जिन दे रहा है और उसकी वजह से हम यहाँ पे पाँच गुने लॉट्स उठा रहे हैं, ठीक है। दस की बजाय हम पचास लॉट से ट्रेड कर रहे हैं और जो हमारा सौ रुपये का प्रॉफिट होगा वो हमारा यहाँ पे पाँच सौ का होने वाला है, ठीक है। और अगर हज़ार रुपये का तो ये पाँच हज़ार का हो जाएगा। तो, तो इसी वजह से हम स्कैल्पिंग करने पर ज़्यादा फोकस करते हैं। आगे चलते हैं, बैक टेस्ट बहुत ज़्यादा जरूरी है सर, ठीक है। नौ बजकर सत्रह मिनट की कैंडल यहाँ पर, ठीक है, मैं आपको पूरी बैक टेस्ट दिखा रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि दो दिन की दिखा दूँ या एक दिन की दिखा दी। नौ बजे सत्रह मिनट की कैंडल है हमारी रेड वाली, ठीक है, रेड वाली कैंडल। जैसे ही नीचे की साइड में ब्रेकआउट हुआ है, तुरंत पहले ही ट्रेड में हमें तीन कैंडल्स में एक छोटा प्रॉफिट, ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि एक डिसेंट प्रॉफिट बना है, छोटा प्रॉफिट तीन कैंडल में निकल चुका है। उसके बाद नौ बजकर तेईस मिनट की कैंडल है ये वाले, इसका ब्रेकआउट नीचे हुआ है, फिर भी यहाँ पे एक बढ़िया प्रॉफिट बना है। बाकी कहने का मतलब यह है कि ऑल ओवर आपको एक प्रॉफिट मिला है, ठीक है, दोनों ट्रेड्स में भी प्रॉफिट मिला है। कुछ लोग पहली के कुछ लोग हो सकता है कि इस ट्रेड को मिस कर दे, दूसरी ट्रेड को लें, तो यहाँ भी आपको प्रॉफिट मिला है। तो strategy हमारी यहाँ पे अभी भी वर्क कर रही है, हमें यहाँ पे स्टॉप लॉस देखने के लिए नहीं मिला है। स्टॉप लॉस हमारा कब होगा, जब तीनों ट्रेड्स में हिट हो जाएंगे, ठीक है। तीनों ट्रेड्स में स्टॉप लॉस होने का मतलब है हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया, ठीक है, यानी कि हमने एक भी दिन अभी तक लॉस नहीं लिया सर, ठीक है। नौ बजकर सत्रह मिनट की कैंडल, जो हमारी ये ग्रीन वाली कैंडल है, इसका ब्रेकआउट ऊपर की साइड में हुआ है सर। कॉल बाई करते ही हमें एक यहाँ तक छोटा प्रॉफिट, ठीक है, मिनी पाँच से दस पॉइंट, पाँच छः पॉइंट, दस पॉइंट मिल जाएंगे, काफ़ी है सर। मैंने सर दो या तीन पॉइंट्स में भी एक बढ़िया प्रॉफिट निकाले हैं, क्योंकि मेरे पास लॉट साइज अच्छा होता है और लॉट साइज बढ़ाने के लिए मैंने आपको Rupeezy बता दिया है। तो आपको जैसे ही यहाँ तक यहीं पे ब्रेकआउट होगा, ठीक है, यहाँ पर इसका ब्रेकआउट यहीं पे हो रहा है, कॉल बाई किया आपने, एक बढ़िया प्रॉफिट एक ही कैंडल में मिला, आप लोग निकल गए, ठीक है। उसके बाद आपको ट्रेड करने की जरूरत ही नहीं है सर, ओके। उसके बाद आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी ट्रेड करने की, तो आपको छोटे प्रॉफिट से संतुष्ट होना पड़ेगा। छोटे प्रॉफिट से ही आपको लंबा लेकर जाएंगे, यानी कि आपको एक डिसेंट प्रॉफिट बना कर देंगे। तो ये रहा आपका नौ बज के सत्रह मिनट, जैसे ऊपर की साइड में ब्रेकआउट हुआ, कॉल बाई किया, मार्केट नीचे आ गया, नीचे आ गया, कोई दिक्कत नहीं सर। उसके बाद ढूंढेंगे हम नौ बजकर तीस मिनट, बड़ी वाली ग्रीन कैंडल, ब्रेकआउट फिर से ऊपर हुआ, कॉल बाई किया, स्टॉप लॉस हमारा नीचे, धीरे धीरे ऊपर जाने की कोशिश की, ओके सर। उसके बाद हमारी नौ बजकर उनतीस मिनट की कैंडल, ये वाली, ये रहा सर, ठीक है। इसका ब्रेकआउट ऊपर हुआ है, देख सकते हैं मार्केट ने अपना प्रीवियस में अगर आपका लॉस हुआ है, ठीक है, अगर आपका प्रीवियस में लॉस हुआ है ना, तो वो यहाँ पे रिकवर होने के बाद में एक बढ़िया प्रॉफिट बन गया। इसे कहते हैं रियल strategy सर। ये आपको वर्क करती हुई जरूर दिखेगी। ये रही आपकी नौ बजकर उनतीस मिनट की छोटी वाली कैंडल, जैसे ही ब्रेकआउट ऊपर की ओर हुआ है, देख सकते हैं आप मार्केट ने करेक्शन लिया और एक टॉप पे मार्केट को लेकर गया और यहाँ पर आपको ईजिली एक डिसेंट प्रॉफिट बना होगा। ये कंपलसरी है, ठीक है, ये जरूर होता है सर। तो आपको मैं लगातार आपको बैक टेस्ट दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, आप लोग समझें या ना समझें वो बात अलग है। हो सकता है कई लोगों को ये strategy समझ में ना आए। ये रही हमारी नौ बज के सत्रह मिनट की कैंडल, ठीक है, ये देख सकते हैं इसका ब्रेकआउट ऊपर की साइड में हुआ है। कॉल बाई करते ही बूम करके पहले ही ट्रेड में प्रॉफिट हो चुका है। अब हमें ट्रेड करने की जरूरत है क्या भाई, एक बार प्रॉफिट लिया, रूल्स आर रूल्स, देखिए रूल्स को आपको फॉलो करना पड़ेगा। पहली ट्रेड में हमें प्रॉफिट हो चुका है, हम बाद में ट्रेड क्यों करें भाई। हम अपने जो प्रॉफिट मान के चलते हैं, हमने यहाँ पे पाँच सौ रुपये का प्रॉफिट निकाल लिया भाई, अब ट्रेड कर करके उसको गंवाना क्यों है, उसको कम क्यों करना। हो सकता है ये पाँच हज़ार हो जाए, हो सकता है ना पाँच हज़ार का लॉस हो जाए, ठीक है, माइनस में हो जाए पाँच हज़ार, कुछ भी हो सकता है सर। तो रिस्क क्यों बढ़ाएं, वो रिस्क हम कर लेंगे ना, आज क्यों लें। तो इसलिए आप लोग वहाँ पे ज़्यादा ट्रेड्स ना करें कि भाई अपने लॉस को हमें बढ़ाना ही है या फिर क्या करना है। आगे चलते हैं। देखिए मैंने आपको काफ़ी देर से मैं आपको दिखा रहा हूँ कि ट्रेड्स को कैसे लेना है, बैक टेस्ट कैसे करना है, और बैक टेस्ट आपको भी करनी है। मैं आपको बैक टेस्ट इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि कंडीशंस कैसे बनती हैं और मार्केट में कैसे आपको इसको वर्क करते हुए देखना है इस strategy को। बाकी आपको भी ये बैक टेस्ट करना है, पेपर ट्रेड करना है, कई दिनों तक आप लोग यहाँ पे वर्क करेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये रियल में वर्क कैसे करती है, ठीक है। नौ बज के सत्तर मिनट की कैंडल है, ये रेड वाली जैसे ही नीचे की ओर ब्रेकआउट किया, देख सकते हैं पहले ही कैंडल में हमने एक रियल प्रॉफिट यहाँ भी निकाल लिया है। मार्केट गिरा है, गिरते गिरते हमें एक बढ़िया प्रॉफिट यहाँ पर देकर गया है। जब पहले ही ट्रेड में हमने एक बढ़िया प्रॉफिट ले लिया, उसके बाद हम ट्रेड नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको कई सारी ट्रेड्स भी दिखाई हैं, कई तरह के बैक टेस्ट भी दिखाई हैं, और कई तरह की कंडीशंस भी दिखाई हैं, कई रूल्स भी बताए हैं। लेकिन एक चीज़ फिर से कहना चाहूँगा, जिनके पास में डीमेट अकाउंट नहीं है सर, उनको डीमेट अकाउंट की जरूरत जरूर पड़ेगी। और एक बेस्ट ब्रोकर अगर आप ढूंढ रहे हैं तो भाई तो भाई मार्केट में कई बेस्ट ब्रोकर हैं जो मशहूर हैं, पुराने हैं, लेकिन जिनके पास में पैसा कम है ना सर, कम पैसे से ट्रेड करना चाहते हैं भाई, स्कैल्पिंग, खासकर स्कैल्पिंग करना चाहते हैं, सिर्फ दो या तीन या चार पॉइंट में ही एक बढ़िया प्रॉफिट निकालना चाहते हैं भाई, दो या चार पॉइंट में कैसे बढ़िया प्रॉफिट निकलेगा जब आपके पास में लॉट साइज ज़्यादा होगा। और लॉट साइज बढ़ाने के लिए आपको सिर्फ एक ही ब्रोकर मदद कर सकता है, वो है आपका Rupeezy, जो आपको पाँच गुना मार्जिन देता है, ठीक है। आप लोग किसी भी ब्रोकर में कितने भी लॉट्स लेंगे उससे पाँच गुने लॉट से ये उसी पैसे में लाकर देगा। अगर आपकी समझ में नहीं आ रहा है कि भाई Rupeezy में पाँच गुना मार्जिन कैसे लें, तो इस वीडियो से देखकर आप समझ सकते हैं कि मार्जिन को यूज कैसे करना है इंट्राडे में और कैरी फॉरवर्ड में, ठीक है।
तो आगे बढ़ने से पहले सिर्फ पंद्रह सेकंड में आपसे लेना चाहता हूँ, जो लोग Rupeezy के बारे में नहीं जानते उनको मैं बता दूं, Rupeezy एक अकेला ऐसा ब्रोकर है सर जो आपको पांच गुना मार्जिन दे रहा है। अब पांच गुना मार्जिन का मतलब भी कुछ लोग नहीं जानते हैं, तो उनको मैं बता दूं, अगर हम निफ्टी में दस लॉट बाई करने जाते हैं किसी ब्रोकर में तो सौ रुपए के प्राइस पर मुझे पच्चीस हजार रुपए पे करने पड़ेंगे, ठीक है, तभी आप दस लॉट बाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप Rupeezy यूज कर रहे हैं तो Rupeezy इंट्राडे में आपको दे रहा है पांच गुना मार्जिन। तो निफ्टी, बैंक निफ्टी, फिन निफ्टी कहीं भी आप ट्रेड कीजिए, पांच गुना मार्जिन से आप सिर्फ पांच हजार रुपये ही आपको पे करने पड़ेंगे। तो पच्चीस हजार रुपये का काम आपका सिर्फ पांच हजार में हो रहा है। कहने का मतलब यह है कि आपका जितना भी अमाउंट होता है उसका पांच गुना कम आपको पे करना पड़ता है। किसी भी ब्रोकर से आप पांच गुना पैसा कम देकर उसी ट्रेड को बाई कर सकते हैं, ठीक है। अब आप लोग कहेंगे भाई कि अगर हम एक ही लॉट बाई करें तो हमें कितना मिलेगा, तो यहाँ पर एक ही लॉट बाई करने पर आप सिर्फ पांच सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। और अगर आप किसी भी ब्रोकर में एक लॉट बाई करने जाओगे सौ रुपए के भाव पर तो आपको ढाई हजार रुपये देने पड़ेंगे। तो जिन भाइयों के पास में पैसा कम है, कम पैसे से ट्रेड करना चाहते हैं, छोटे छोटे प्रॉफिट और लॉसेस से अपने ट्रेडिंग लाइफ को ईजी बनाना चाहते हैं, तो उन सभी भाइयों के लिए मैं प्रेफर करना चाहूंगा Rupeezy। Rupeezy आपको पांच गुना मार्जिन दे रहा है, जिससे आप कम पैसे से भी अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। साथ ही आपको दो ऑफर यहाँ पे मिल रहे हैं, इक्विटी डिलीवरी में यहाँ पे ब्रोकरेज फ्री है, और अगर आपका ब्रोकरेज पांच हजार से ज्यादा जाता है तो वो ब्रोकरेज भी फ्री है। तो जल्दी जाइए Rupeezy में अकाउंट ओपन करा के अपने पांच गुने मार्जिन का लाभ उठाइए। अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल फ्री है सर।
तो मैंने आपको सब कुछ समझाने की कोशिश की है, स्ट्रेटजी भी समझा दी है, ब्रोकर भी बता दिया है। तो आप लोगों के ऊपर है कि आप लोग कैसे इसको यूज करते हैं स्कैल्पिंग के तौर पर या फिर अपनी साइकोलॉजी के हिसाब से, क्योंकि बैक टेस्ट करना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो आप लोग अपने हिसाब से इसे बैक टेस्ट करें, हो सकता है ये आपके लिए वर्क ना करे इसलिए, और हो सकता है मेरे लिए ये स्ट्रेटजी वर्क करे आपके लिए ना करे। तो सबसे पहले आप लोग इसे देखिए, समझिए, सीखिए। अगर आपको ये वर्क करती हुई दिख रही है तो आप लोग इसे रियल में यूज करें, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आज के इस वीडियो से शायद आपको कुछ सीखने के लिए तो मिला ही होगा। अगर आप चैनल पर नए आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए सर। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके जाएं। आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।